Hello students, diploma electronics के subject microprocessor E L two zero seven के fourth unit eight zero eight five instructions and programming के ट्वेल्थ पार्ट में आपका स्वागत है। इस video में हम फोर्थ यूनिट का topic 4.5 stack operations and related instructions cover करेंगे। Stack Stack क्या होता है? Stack memory का ही एक एरिया होता है जिसे प्रोग्रामर प्रोग्राम के दौरान एग्जीक्यूशन करने के लिए जो टेम्परेरी इंफॉर्मेशन स्टोर करनी होती है, उसके लिए यूज़ करता है। मेमोरी के ही एक पार्ट को Stack की तरह मान लिया जाता है, जिसमें प्रोग्रामर किसी भी प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करते हुए जो टेम्परेरी इंफॉर्मेशन होती है वो उस पर स्टोर कर सकता है, जो उसे वापस चाहिए होगी वैसी इंफॉर्मेशन जो थोड़ी ही देर के लिए उसे सेव करनी होती है। इस तरह की इंफॉर्मेशन को सेव करने के लिए Stack यूज़ किया जा सकता है। Stack कोई अलग से नहीं होता, मेमोरी के ही एक हिस्से को प्रोग्रामर Stack की तरह यूज़ करता है। Stack लीफो स्ट्रक्चर में काम करता है। लीफो स्ट्रक्चर क्या होता है? Last in first out. Last in first out का क्या मतलब है? जो सबसे लास्ट में आएगा वही सबसे पहले जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप बुक्स को एक के ऊपर एक रखते हैं तो बुक्स का जो वो एक के ऊपर एक करके जो पाइल बनता है उसे भी Stack कहा जाता है। जो बुक सबसे ऊपर रखी जाएगी, सबसे लास्ट में रखी जाएगी, वही सबसे पहले वहां से हटाई जाएगी। तो वो last in first out structure होता है। तो Stack भी इसी रूप में काम करता है। जो इंफॉर्मेशन सबसे लास्ट में सेव की गई थी वो सबसे पहले बाहर आएगी। Stack नॉर्मली मेमोरी में पीछे की तरफ बढ़ता है। पीछे की तरफ बढ़ने का क्या मतलब है? जहाँ पे मेमोरी खत्म हो रही होती है वो आ, ए, वो एड्रेस Stack को दिया जाता है। Stack की स्टार्टिंग उस एड्रेस से की जाती है और फिर Stack ऊपर की तरफ बढ़ता है, मतलब घटते हुए क्रम में बढ़ता है। जो एड्रेसेस हैं वो धीरे धीरे कम होते जाते हैं तो वो मेमोरी के अंदर की तरफ बढ़ता है। Stack के बॉटम को डिफाइन करता है प्रोग्रामर, मतलब जो लास्ट एड्रेस होता है मेमोरी का, और फिर वो एड्रेस रेंज में ऊपर की तरफ बढ़ता है, मतलब घटते हुए कम क्रम में उसके एड्रेसेस बढ़ते हैं। अब ऐसा क्यों किया गया है, Stack बैकवर्ड्स क्यों जाता है? ताकि वो दूसरे जो प्रोग्राम्स मेमोरी में सेव्ड हैं उनसे वो ओवरराइटिंग ना हो जाए। कोई भी ऐसा नहीं हो कि जिस मेमोरी पे कोई प्रोग्राम लिखा हुआ है उसी मेमोरी को हम Stack के लिए ऑर्गेनाइज कर लें। तो दोनों मेमोरीज आपस में जो भी दोनों इंफॉर्मेशन है, दोनों डेटा है, सिंपल यूज़र प्रोग्राम और स्टैक में जो इंफॉर्मेशन हमें स्टोर करनी है वो वो ओवरराइट नहीं हो जाए, उसके लिए हम क्या करते हैं, स्टैक को बिल्कुल मेमोरी के एंड से स्टार्ट करते हैं, ताकि जितने भी यूज़र प्रोग्राम्स हैं वो जो हमने मेमोरी में अंदर की तरफ़ सेव कर रखे होते हैं वो कहीं भी उनसे कोइंसाइड ना करे। तो स्टैक बिल्कुल मेमोरी के एंड से स्टार्ट किया जाता है और फिर वो अंदर की तरफ़ बढ़ता है। ऐसा करने की वजह से वो यूज़र प्रोग्राम से अलग रहता है। स्टैक को डिफाइन करने के लिए स्टैक पॉइंटर यूज़ किया जाता है। स्टैक पॉइंटर एक 16 बिट का रजिस्टर होता है 8085 में, जिसमें स्टैक के टॉप का एड्रेस होता है। जहाँ तक स्टैक भरा हुआ है वो लास्ट एड्रेस स्टैक पॉइंटर में होता है। तो स्टैक जहाँ से शुरू करना है वो एड्रेस भी आप किसमें देंगे, स्टैक पॉइंटर में। स्टैक पॉइंटर एक तरह से स्टैक का वो एड्रेस बताता है जहाँ तक आपका स्टैक बना हुआ है। तो जब स्टैक में कुछ भी नहीं है, खाली है, तो वो सबसे फर्स्ट लोकेशन होगी जो स्टैक पॉइंटर में देंगे हम। लेकिन क्योंकि आगे भी हमें इसे जनरल वे में यूज़ करना होता है तो स्टैक पॉइंटर को microprocessor किस तरह से रीड करता है कि स्टैक पॉइंटर में जो एड्रेस है वहाँ तक स्टैक भरा हुआ है। तो अगर उसे कुछ भी सेव करना है तो वो उससे एक एड्रेस घटा के उस पर सेव करेगा। स्टैक पॉइंटर पे डायरेक्टली वो कोई वैल्यू सेव नहीं करता, क्योंकि स्टैक पॉइंटर में जो एड्रेस है वहाँ तक वो मानता है कि स्टैक अभी भरा हुआ है, टॉप ऑफ the stack. तो स्टैक को डिफाइन करने के लिए स्टैक पॉइंटर रजिस्टर हम यूज करते हैं। एक 16 बिट का रजिस्टर है। 16 बिट का रजिस्टर क्यों यूज कर रहे हैं? क्योंकि मेमोरी के जो एड्रेसेस हैं वो 16 बिट के होते हैं। इंस्ट्रक्शन uh, जो यूज करते हैं हम स्टैक को डिफाइन करने के लिए वो होता है L X I S P comma, जो भी हमें जहाँ से भी हमें एड्रेस शुरू करना होता है वो एड्रेस हम यहाँ पर दे सकते हैं। एलेक्सा इंस्ट्रक्शन क्या करता है, load immediate 16 bit register with 16 bit data. किसी भी 16 बिट के नंबर को किसी 16 बिट के रजिस्टर में कॉपी करने के लिए हम एलेक्सा इंस्ट्रक्शन यूज करते हैं। ये तीन बाइट का इंस्ट्रक्शन है। फर्स्ट बाइट होगा इसका एलेक्सा एसपी का ऑप कोड और बाकी दो बाइट्स होंगे इसके 16 बिट का डेटा। तो यहाँ पर एफ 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 जैसे हमने यूज़ किया है, तो ये एग्जाम्पल इसलिए लिया गया है क्योंकि 8085 की जो 64 केबी की मेमोरी होती है उसमें लास्ट एड्रेस आपका एफ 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 ही हो सकता है, और हम क्योंकि उसको एंड से स्टार्ट करते हैं तो हमने यहाँ से स्टार्ट किया है। वैसे ये कोई स्टैंडर्ड नहीं है, प्रोग्रामिंग के हिसाब से हम इसे बीच में से भी शुरू कर सकते हैं, बट वो थोड़ा कम सेफ़ रहता है। तो हम अगर थियोरेटिकली बात करें तो हम इसे एफ़ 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 से ही शुरू करते हैं। बाकी वो हमारी रैम पे डिपेंड करता है कि हमारे पास कितनी रैम्स हैं, किस साइज़ की रैम है, उसके हिसाब से हम स्टैक पॉइंटर को सबसे लास्ट के मेमोरी एड्रेस से शुरू कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने एस पी को इनिशियलाइज कर दिया। तो अब स्टैक कहाँ से शुरू हो रहा है? एफ़ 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 से। Size of the stack is limited only by the available memory. तो मैं यही आपको बता रही थी कि जो स्टैक का साइज़ है वो मेमोरी के हिसाब से ही डिसाइड होता है। अगर हमारे पास पूरी 64 के बी मेमोरी है तो हम स्टैक पॉइंटर यहाँ से शुरू करेंगे और फिर हम उसे नीचे कितना भी बढ़ा सकते हैं। अगर हमारे पास सिर्फ़ वन के बी मेमोरी है तो हम उस हिसाब से उसका एड्रेस कम रखेंगे। Storage and retrieval of data. Stack पर जो भी डेटा हमें सेव करना है और वापस से उस डेटा को जब लेना है तो वो प्रोसेस किस तरह से होता है वो समझते हैं। स्टैक पर इंफॉर्मेशन को सेव करने के लिए जो प्रोसेस यूज़ की जाती है उसे पुशिंग कहा जाता है कि इंफॉर्मेशन डेटा हम उस पर PUSH कर रहे हैं। स्टैक से डेटा वापस लेने को पॉप कहा जाता है, पॉपिंग। इसके लिए जो दो इंस्ट्रक्शंस 8085 यूज करता है वो होते हैं PUSH और POP. PUSH इंस्ट्रक्शन से स्टैक पर इंफॉर्मेशन सेव होती है और POP इंस्ट्रक्शन से स्टैक पे से इंफॉर्मेशन हम वापस ले सकते हैं, निकाल सकते हैं। PUSH और POP दोनों इंस्ट्रक्शन रजिस्टर पेयर्स के साथ ही काम करते हैं, यानी कि जो भी इंफॉर्मेशन हमें स्टैक पे सेव करनी है या स्टैक से वापस लेनी है वो 16 बिट की ही होगी। PUSH इंस्ट्रक्शन, तो पहले हम डेटा सेव करने का तरीका देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल PUSH बी, ये आपका 16 बिट का रजिस्टर है इस वक्त, बी नहीं है बी सी है, क्योंकि PUSH और POP दोनों 16 बिट रजिस्टर्स के साथ ही काम करते हैं। ये वन बाइट का इंस्ट्रक्शन है, सिर्फ इसका ऑप कोड यूज किया जाता है, ऑपरेंड अलग से स्पेसिफाई नहीं करते। डिक्रीमेंट एसपी, तो फर्स्ट स्टेप जैसे ही हमने PUSH इंस्ट्रक्शन दिया म्यूपी को, वो क्या करेगा, स्टैक पॉइंटर की वैल्यू को वन से डिक्रीमेंट करेगा। क्यों करेगा, जैसे मैंने आपको पहले बताया, हमने जब स्टैक पॉइंटर इनिशियलाइज किया है एफ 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 से, तो म्यूपी मानता है कि यहाँ तक उसका स्टैक भरा हुआ है। स्टैक पॉइंटर में जो भी वैल्यू होती है वहाँ तक वो स्टैक को भरा हुआ मानता है। तो अब वो नेक्स्ट वैल्यू किस पे सेव करेगा, एक कम पे, क्योंकि स्टैक कैसे बढ़ता है, मेमोरी के अंदर की तरफ। लास्ट एड्रेस से हम उसे स्टार्ट करते हैं और फिर अंदर की तरफ बढ़ाते हैं। तो यहाँ पर वो सबसे पहले क्या करेगा, वैल्यू सेव करने के लिए स्टैक पॉइंटर की वैल्यू एक से घटाएगा। तो पहले एफ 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 थी, माइनस वन करेंगे तो एफ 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 ई आ जाएगी।
Stack pointer की एक वैल्यू घटाने के बाद वो बी रजिस्टर की वैल्यू को एसपी वाले एड्रेस पर सेव कर देता है। तो जो हायर एड्रेस है F F F F E उस पर हायर रजिस्टर की वैल्यू आती है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे बी सी रजिस्टर में वैल्यू है आपकी वन टू एफ़ थ्री तो जो हायर ऑर्डर रजिस्टर है बी उसकी value higher order address triple F E पर आएगी। तो बी की वैल्यू वन टू यहाँ पर सेव हो गई। नेक्स्ट फिर से वो एस पी को डिक्रीमेंट करेगा और एस पी की वैल्यू जो अभी ट्रिपल एफ़ ई थी, अब वो हो जाएगी ट्रिपल एफ़ डी जैसे ही एस पी की वैल्यू डिक्रीमेंट हुई, वैसे ही सी रजिस्टर की वैल्यू यहाँ पर सेव हो जाएगी, क्योंकि डी ई से छोटा है, लोअर एड्रेस है, इसीलिए लोअर ऑर्डर रजिस्टर सी की वैल्यू यहाँ पर सेव हो रही है। इस तरह से ये ऑपरेशन कंप्लीट होने के बाद स्टैक पॉइंटर में जो फाइनल वैल्यू होगी वो होगी ट्रिपल एफ़ डी, ताकि म्यूबी को पता चल सके कि यहाँ तक उसका स्टैक भरा हुआ है। नेक्स्ट है पॉप इंस्ट्रक्शन। वैल्यू सेव करने के बाद वापस हम उसे कैसे निकालते हैं? पॉप यूज करके। पॉप डी, पॉप के आगे जो भी रजिस्टर हम यूज करते हैं, register pair 16 bit register pair जो हम यूज करते हैं, स्टैक की जो टॉप पे जो वैल्यूज होती हैं, जो लास्ट वैल्यूज होती हैं, वो इसमें निकलकर सेव हो जाती हैं। ये क्या करता है, ये स्टैक पॉइंटर जहाँ पर भी है उस एड्रेस की वैल्यू को रजिस्टर ई में सेव कर देगा। तो अभी जब हमने लास्ट देखा था तो स्टैक पॉइंटर किस पे था, ट्रिपल एफ़ डी पर। तो वहाँ पे जो वैल्यू है F3 वो ई रजिस्टर में चली जाएगी। यहाँ पर देखिए रिवर्स ऑपरेशन हो रहा है। जब हमने PUSH किया था तो पहले हायर ऑर्डर वैल्यू PUSH हुई और फिर लोअर ऑर्डर वैल्यू PUSH हुई, लेकिन अब रिट्रीव करते वक्त सेम ऑर्डर में ही रिट्रीव होगा। पहले लोअर ऑर्डर बाहर आएगा और फिर हायर ऑर्डर बाहर आएगा, क्योंकि स्टैक किसमें काम करता है, लास्ट इन फर्स्ट आउट। तो जो वैल्यू लास्ट सेव हुई थी वो वैल्यू सबसे पहले निकलेगी। तो यहाँ पर पहले वैल्यू किसमें आएगी, लोअर ऑर्डर रजिस्टर ई में, क्योंकि triple F D lower order address है। इसके बाद स्टैक पॉइंटर की वैल्यू को वन से इंक्रीज करता है म्यूपी, तो वो पहुँच जाता है ट्रिपल एफ़ ई पर। ये हायर एड्रेस है, इसलिए higher value higher order register D में सेव हो जाती है। फिर से अब जहाँ पे खाली हो गया है F3 उसने E में पॉप कर दिया, वन टू उसने D में पॉप कर दिया, तो ये अब खाली हो चुके हैं। तो वो फिर से SP को इंक्रीमेंट करेगा और SP की वैल्यू हो जाएगी एफ़ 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 एफ़। तो फाइनली पॉप इंस्ट्रक्शन होने के बाद SP की वैल्यू हो जाती है एफ़ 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 एफ़। तो हम कह सकते हैं कि जो PUSH इंस्ट्रक्शन है वहाँ पे SP की फाइनल वैल्यू होती है एस पी माइनस टू, और जो पॉप इंस्ट्रक्शन है वहाँ पर एस पी की वैल्यू हो, फाइनल वैल्यू होती है एस पी प्लस टू।
Stack operation. Pushing के दौरान स्टैक किस तरह से काम करता है? डिक्रीमेंट then store. पहले डिक्रीमेंट करो और फिर स्टोर करो। जब भी हम वैल्यू PUSH करते, जब भी हम वैल्यू सेव करना चाहते हैं microprocessor पे, तो पहले स्टैक पॉइंटर की वैल्यू डिक्रीमेंट होती है और फिर स्टैक पर वैल्यू प्लेस होती है। लेकिन पॉपिंग के टाइम पे स्टैक पहले वैल्यू निकालता है और फिर इंक्रीमेंट करता है। तो इस टाइम जो भी स्टैक के टॉप पर वैल्यू है, पहले उसे रजिस्टर में सेव किया जाता है और फिर पॉइंटर को इंक्रीमेंट किया जाता है। तो ये रिवर्स ऑर्डर में ही चलते हैं। स्टैक पॉइंटर हमेशा स्टैक के टॉप को ही पॉइंट करता है। स्टैक का टॉप हम किसे कहते हैं? जहाँ तक स्टैक भरा हुआ है। फॉर एग्जाम्पल, चार किताबें जब हमने एक के ऊपर एक रख रखी हैं, तो जो सबसे ऊपर वाली किताब है वो आपका टॉप ऑफ the stack है। तो इसी तरह से अगर किसी भी स्टैक में हमने फोर वैल्यूज स्टोर कर रखी हैं, तो जो फोर्थ वैल्यू है सबसे ऊपर वाली, उसका एड्रेस आपके स्टैक पॉइंटर में सेव होता है। PUSH और POP का जो ऑर्डर है वो हमेशा इंफॉर्मेशन अगर हमें ओरिजिनल स्वरूप में ही वापस निकालनी है तो वो ऑपोजिट होना चाहिए। इसका क्या मतलब है कि अगर हमने पहले बी को सेव किया फिर डी को सेव किया, तो पहले हमें डी को पॉप करना होगा और फिर हम बी को पॉप करेंगे। ऐसा क्यों? क्योंकि स्टैक में जो लास्ट इन गया है वो फर्स्ट आउट होगा। अगर हम ऐसा नहीं करते हैं, अगर हम इसी ऑर्डर में पॉप कर लेते हैं, यानी कि हमने पहले बी को सेव किया फिर डी को सेव किया, और अगर हम अब पहले POP बी यूज करते हैं तो जो लास्ट वैल्यू थी वो किसकी थी? डी रजिस्टर की, लेकिन अब वो आएगी किसमें? बीसी रजिस्टर में। तो इस तरह से अगर हमें सेम रजिस्टर की वैल्यू सेम रजिस्टर में ही वापस चाहिए तो जिस ऑर्डर में हमने उन्हें PUSH किया था उसके रिवर्स ऑर्डर में हमें उसे पॉप करना होगा। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो वैल्यूज आपस में एक्सचेंज हो जाएँगी। तो अगर हमें कुछ ऐसा करना है कि दो 16 बिट रजिस्टर्स की वैल्यूज को एक्सचेंज करना है, तो इस केस में हम ये कर सकते हैं कि PUSH और POP दोनों सेम ऑर्डर में करें। तो पहले हमने किया PUSH बी, फिर हमने किया PUSH डी। अब अगर हम POP बी करेंगे तो जो लास्ट वैल्यू सेव हुई थी डी की वो बीसी में आ जाएगी। फिर हम करेंगे POP डी, तो वो जो वैल्यू बची है बीसी की वो आ जाएगी डी में। तो इस तरह से अगर हमें एक्सचेंज करना है तो वो हम इस तरह से कर सकते हैं।
तो ये वही चीज़ है जो हमने डिस्कस करी कि अगर हम पॉप और PUSH के ऑर्डर्स को रिवर्स नहीं करते हैं तो बीसी और डीई का जो कंटेंट है वो आपस में एक्सचेंज हो जाएगा। एक और कंडीशन है PUSH और POP को यूज़ करते वक्त कि PUSH और POP इंस्ट्रक्शंस का, की जो की जो संख्या है वो बराबर होनी चाहिए किसी भी प्रोग्राम में। यानी जितना डेटा हमने Stack पे PUSH किया है उतना ही डेटा हमें Stack से POP भी करना होता है। The PSW register pair 8085 में BC, DE और HL register pairs अभी तक आपने देखे हैं। उसके अलावा एक और रजिस्टर पेयर 8085 यूज करता है और वो होता है PSW. PSW का फुल फॉर्म होता है program status word. Program status word combination होता है एक्यूमुलेटर और फ्लैग का। एक्यूमुलेटर इसमें हायर ऑर्डर रजिस्टर होता है और फ्लैग इसमें लोअर ऑर्डर रजिस्टर होता है। तो PSW को भी हम Stack पे सेव करते हैं और फिर Stack से वापस भी लेते हैं। ये मोस्टली हमें तब यूज आता है जब हम इंटरप्ट्स की बात करते हैं या फिर कॉल, किसी भी कॉल इंस्ट्रक्शन की बात करते हैं। तो जब microprocessor एक प्रोग्राम को छोड़कर दूसरे प्रोग्राम पे जाता है तो अपने पुराने प्रोग्राम का जो स्टेटस होता है, स्टेटस मेनली एक्यूमुलेटर में या फ्लैग में ही सेव होता है। जो भी लास्ट इंस्ट्रक्शन हुआ था उसका रिजल्ट आपका एक्यूमुलेटर में होता है और जो भी स्टेटस था उस रिजल्ट का वो आपका फ्लैग्स में होता है। तो अगर हमें चाहिए कि इंटरप्ट पे जाने से पहले या फिर किसी दूसरे प्रोग्राम में जाने से पहले हम हमारे इस प्रोग्राम का स्टेटस कहीं पर सेव कर जाएं, तो उसके लिए हम क्या यूज करते हैं, Stack यूज करते हैं। और क्या सेव करते हैं Stack पर, PSW। तो हम PSW को Stack पे सेव कर जाते हैं, दूसरे प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करते हैं और वापस अपने प्रोग्राम में आने के बाद Stack से ओरिजिनल PSW को लोड कर लेते हैं। जाने से पहले जो स्थिति थी हम वापस से उसी स्थिति में आ जाते हैं। तो PSW को Stack पे सेव करने के लिए वही PUSH यूज किया जाता है और वापस लेने के लिए POP use किया जाता है। तो इससे हमें ये फायदा होता है कि जो पहले हम जिस परिस्थिति में छोड़कर गए थे हमारे प्रोग्राम को, हम उसी में वापस उसे शुरू कर सकते हैं। PUSH PSW register pair. PSW register pair को PUSH करने के लिए इंस्ट्रक्शन यूज करते हैं हम PUSH PSW। ये भी वन बाइट इंस्ट्रक्शन है। वही PUSH के लिए सबसे पहले क्या होगा, डिक्रीमेंट then store. तो पहले वो SP की वैल्यू को डिक्रीमेंट करेगा, फोर टाइम्स F है तो एक से डिक्रीमेंट किया, ट्रिपल एफ ई। फिर ये हायर ऑर्डर एड्रेस है, D से बड़ा होता है E, तो E में वो हायर ऑर्डर रजिस्टर A की वैल्यू सेव करेगा, यानी जैसे आया यहाँ पे वन टू।
और फिर से एस पी को डिक्रीमेंट करेगा, अब वो हो जाएगा ट्रिपल एफ डी और अब लोअर ऑर्डर रजिस्टर यानी फ्लैग की वैल्यू आएगी lower order address triple F D पर यानी एट ज़ीरो। तो इस तरह से पी एस डब्ल्यू को स्टैक पे PUSH किया जा सकता है। Pop P S W register pair. P S W register pair को वापस से स्टैक से निकालने के लिए हम इंस्ट्रक्शन यूज करेंगे POP। ये भी वन बाइट इंस्ट्रक्शन है। POP किस तरह से काम करता है? यूज then increment. तो पहले ये वैल्यू को निकालेगा, तो सबसे पहले कौन सी वैल्यू निकलेगी जो सबसे लास्ट में स्टोर हुई थी? सबसे लास्ट में फ्लैग रजिस्टर स्टोर हुआ था, तो सबसे पहले फ्लैग रजिस्टर में वैल्यू वापस आएगी। तो जो भी स्टैक पॉइंटर जिस भी वैल्यू को पॉइंट कर रहा होता है स्टैक पॉइंटर में एड्रेस, वो वाली वैल्यू आपके फ्लैग में सेव हो जाती है। फिर एसपी की वैल्यू इंक्रीमेंट होती है, ट्रिपल एफ डी से वो आ जाएगा ट्रिपल एफ ई पर। अब next value higher order value जाएगी आपके हायर ऑर्डर रजिस्टर ए में, और फिर से स्टैक पॉइंटर की वैल्यू इंक्रीमेंट हो जाती है वन से, वो आ जाता है एफ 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 पर। इसकी PUSH और POP के फंक्शन को हम एक एग्जाम्पल से समझ के देख लेते हैं। जैसे आ, हम ज़ीरो फ्लैग को रीसेट करना चाहते हैं, रीसेट ज़ीरो फ्लैग। 8085 का जो फ्लैग स्ट्रक्चर होता है वो होता है sign zero, auxiliary carry, parity and carry. Zero flag होता है सिक्स्थ बिट। तो फर्स्ट इंस्ट्रक्शन है L X I S P F F F F. Stack pointer को इनिशियलाइज किया है एफ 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 से, यानी स्टैक हमारा शुरू हो रहा है इस एड्रेस से। नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है PUSH पी एस डब्ल्यू। जो भी एक्यूमुलेटर और फ्लैग की वैल्यू है वो हम स्टैक पर सेव करा रहे हैं। नेक्स्ट है POP एच। अब जो भी हमने फ्लैग की वैल्यू सेव की थी स्टैक पे, वो हम किस में रिट्रीव कर रहे हैं? एच एल रजिस्टर में। तो पी एस डब्ल्यू क्या होता है? A plus F. Higher order value है ए, लोअर ऑर्डर वैल्यू है एफ। अब अगर हम इसको POP कराएंगे एच एल में, तो एच में तो आएगी एक्यूमुलेटर वाली वैल्यू और एल में आएगी फ्लैग वाली वैल्यू। तो फ्लैग रजिस्टर का कंटेंट किस में आया? एल में। ये वैल्यू एल से हम कॉपी कर लेते हैं ए में, मूव ए कॉमा एल। तो एल से जो भी फ्लैग का कंटेंट था वो आपका कॉपी हो गया ए में। नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है A N I B F. B F is, B क्या होता है? One zero double one and F is four times one. A N I is and immediate. Accumulator में जो भी वैल्यू है उसको हम बी एफ से एंड कर रहे हैं। एंड करने से क्या होगा?
जो भी वैल्यू एक्यूमुलेटर में है वो इस वक्त ये है, फ्लैग का कंटेंट है। इसको अगर हम इससे एंड करा रहे हैं तो आप देखिए हाँ साफ सारे बिट्स यहाँ पर वन है। तो वन से जो भी वैल्यू मल्टीप्लाई होगी वो एज इट इज आएगी, उसमें कोई चेंज नहीं होगा। सिर्फ सिक्स बिट यहाँ पर ज़ीरो है, क्योंकि सिक्स बिट पे क्या सेव होता है, ज़ीरो फ्लैग। तो ज़ीरो फ्लैग जब ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो उसकी वैल्यू भी क्या हो जाएगी, ज़ीरो। वो पहले वन था तो भी वन इंटू ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा, और अगर वो पहले से ही ज़ीरो था तो भी ज़ीरो इंटू ज़ीरो वो ज़ीरो रहेगा। यानी हर केस में आपका फ्लैग क्या हो जाएगा, रीसेट। तो उसको रीसेट करने के लिए हमने ये बिट पैटर्न यूज किया है। तो हम एक्यूमुलेटर की वैल्यू को बी एफ से एंड कराएँगे। एंड कराते ही ज़ीरो बिट रीसेट हो जाएगा। अब इस वैल्यू को फिर से फ्लैग में ले जाने के लिए हम इंस्ट्रक्शन यूज करते हैं मूव एल कॉमा ए। ए में हमने रीसेट कर लिया फ्लैग को, अब हम उसको वापस से सेव करवा देते हैं एल में। नेक्स्ट is PUSH H. फिर से हम एच एल रजिस्टर के थ्रू इस वैल्यू को सेव करा देते हैं स्टैक पे। Next is pop P S W. अब जब इस वैल्यू को हम स्टैक पे लेके आएँगे तो जो लोअर ऑर्डर रजिस्टर की वैल्यू थी यानी एल की वैल्यू वो एफ में जाएगी और हायर ऑर्डर रजिस्टर की वैल्यू यानी एच की वैल्यू जाएगी ए में। तो इस तरह से हमने यहाँ पर चेंज करके ज़ीरो फ्लैग को रीसेट करके फिर से फ्लैग में अपडेट कर दिया। Thank you students.